हेलो दोस्तो मैं आपका दोस्त रेवी टेनर रहूल एक बार फिर से आप सभी लोगों के लिए 2022 का न्यू इस्टॉक अब आप लोगों के लिए लेकर आए हैं आज दिसंबर का महीना है आज 6 दिसंबर की डेट है और हमारा जो औरगेनिक अलफा अलफा की सीडिंग है यहां पे चल रही है और आप लोगों को दिखाएंगे यूएसे इंपोर्टेट अलफा अलफा का ये सीड्स है जो की औरगेनिक तरीके से हमाए फॉर्म में लगाया जा रहा है हम ही लगा रहे हमी सीडिंग करेंगे खुद किसान आदमी है अपने फॉर्म में औरगेनिक प्रोडेक्ट बनाते हैं आप लोगों तक पहुंचाते हैं अगले साल बहुत सारी कमियां रही बहुत सारे लोगों के कुछ कमेंट आया कुछ सुझावा है उससे सीख सकते हैं दूसरा मैथेड यह है कि आप पानी को भर दीजिए उसके उपर से सीड्स डाल दीजिए इसमें होता कि हलका हलका बीच बीच में जो पानी के साथ जो बीच है वो जम जाता है उससे जगा जगा जमाओ थोड़ा इधर उदर हो जाता है लेकिन अभी बहुत बड़ पर कम से कम दो से तीन साल लगातार चलेगा लेकिन हमारी प्लानिंग यह है कि बारिस आने तक इसको चलाएंगे बारिस के बाद जैसे ही नई फसल की सीडिंग का समय आएगा इसकी जुताई करवा के नया फसल लगा देंगे तो अभी यह जो सीड्स आप लोगों के सामने ह हम यहां पर बीजाई करके दिखा रहे हैं देगे ध्यान यह रखना है कि बहुत जो बीज होता है बहुत छोटा-छोटा होता है तो बहुत केरफुली बीज को डालते हैं और इस तरीके से पूरे फार्म में हम अपने खेत में एलफा-एलफा की जो और गेनिक फसल है उसकी जमाओ होगा और यह जो हमारी फसल है अगले पैतालिस दिनों वाद चलू हो जाएगी युएस से एंपॉर्टेट सीट का फैदा यह रहता है कि इस सीट से जो पेन निकलेगा उसके पत्ते कल्ले बहुत चोड़े होंगे डंठल मुलायम होगा और जिसको खरगोस विनीपी अच्छी तरीके से खाएगा और इसका एक फायदा यह भी है कि इसमें अंदर जो न्यूट्रेशन वैलू है जो इंडियन देसी सीट होता है उससे कहीं अधिक होती है और इसका कॉस्ट जो है वो हमारे देसी सीट से बहुत जादा होता है तो इस तरीके से आप अपनी खेत में जो फसल है इलफा-इलफा की इसका बिजाई कर सकते है इसकी बिजाई का समय जो सुधांबर महीने से लेकर हमारा दिसंबर तक होता आप जनौरी में भी इसको लगा सकते है अभी रह you हो जायए अभी सीड्स आने में यूट्यूब चैनल के साथ आप यद इस प्रोडेक्ट को खरीदना चाहते हैं तो एमेजॉन और फ्लिप कार्ड पर सर्च करेंगे हर्वल सिनोवेट इंडिया वहाँ पर हमारा इस्टोर आ जाएगा और वहाँ पर हमारे सारे प्रोडेक्ट एविलेबल हैं आप वहाँ से ल एखिए ये तिमोथी का जो सीट्स है इस डिब्बे के इंदर रखा हुआ हैं आपको करीब से दिखाए इस तरीके से तिमोथी का सीट्स होता है बहुत चोटा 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 दाना तिमोथी के सीड्स का होता है यह हमने USA से मंगवाया है और इस अपने जो औरगेनिक ग्रास का रेविट फॉर्म है हमारा यहां पर अलफा अलफा और तिमोथी की मिक्स क्रॉपिंग की जा रही है प्योर औरगेनिक तरीके से अभी इस फसल की बिजाई करके हमने आपको दिखाया है और इस तरीके से यह जो ग्रास त्यार होगी प्योर औरगेनिक होगी इस ग्रास में अलफा अलफा तिमोथी और्स और तमाम तरीके की जो ग्रासे जो रैबिट गिनीपिग और हैमेस्टर के ग्रोथ के लिए काफी जो हमारे बहुत सारे कस्टमर्स हैं उनको बहुत ज्यादा दिक्कत हुई उनके लिए हम छमा प्रारती हैं देखिए यह हमारी लैंड है वहाँ पर लेवर लोग लगे हुए हैं काम कर रहे हैं उनके साथ हम भी लगे हुए हैं बिलकुल आप लोगों को अपने फॉर्म से और्गेनिक तरीके से जो अलफा अलफा और तिमोथी की ग्रास की मिक्स क्रॉपिंग है उसको हम लेकर आएंगे और इस ग्रास के वीडियो आप लोगों तक बीच बीच में पहुंचते रहेंगे यहां पर इस तरीके से हम लोग विजाई कर रहे हैं देखिए इस यह जो ल आप सभी लोगों तक हमारा जो इस टॉक है वो पहुंचने लगेगा तो दोस्तों बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ और यकीन बाने सबसे अच्छे लाजवाब और सांदार ग्रास हम आप लोगों के लिए लेकर आएंगे ऐसी प्योर औरगेनिक अलफा अलफा से दूर होती है वो लोग खुद भी सेवन करेंगे हजारों हजार लोग आज आज हमारा जो एलफा एलफा ग्रास है उसको लेकर जो सुखी गास आती है उसका पाउडर बनाकर एक चम्मस सुवे साम सेवन करते हैं और उन लोगों को हम बहुत ज़्यादा च्छमा कहना चाह अपने के लायक होगी मैक्सिमम दो महिने में हम आप लोगों को इसका प्रोडेक्शन दे देंगे बिल्कुल यह समझे कि आप लोगों तक सबसे अच्छा और लाजवाब सांदार प्रोडेक्ट पहुंचेगा आप लोग यहां देखेंगे कटिंग हो रही सुखाया जा रह है पैकिंग की जा रही और आप लोगों तक घर में पहुंचाया जा रहा है बिल्कुल आपके घर जैसा प्रोडेक्ट आप लोगों तक हमारे यहां से पहुंचेगा तो दोस्तों बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल रेविट फॉर्मिंग के साथ और आप हमारा दूसरा चैनल हर्वल सिनोवेट इंडिया यूट्यूब पर सर्च करके उसको भी सस्क्राइब कर सकते हैं उससे सस्क्रेप्शन का फैदा यह है कि वहां पर जब भी वीडियो डाले जाते हैं तो आप लोगों को दिखाया जाता है कि किस तरीके से नैस्वारी कौन-कौन से प्रोड यूट्यूब चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजेगा